गया है कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के विचार को कहां से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकारों का विचार है इसको लिया गया है, यहां पर आपको ऑप्शन में दिख रहा होगा संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका से मौलिक अधिकारों के विचार को लिया गया है। 1024 बाइट किसके बराबर होता है? कंप्यूटर का क्वेश्चन है ये। तो 1024 जो बाइट होता है ये आपका एक किलोबाइट मतलब एक केबी के बराबर होता है। एक केबी में 1024 बाइट होते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना निम्न में से किस वर्ष की थी? तो सबसे पहले क्वेश्चन आपको ये पता चल गया कि मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी बाबर ने, ठीक है। अब बाबर ने किस सन में की थी? तो बाबर ने की थी मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी 1526 ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे ग्रही गति के तीन नियमों की अवधारणा का श्रेय दिया जाता है? तो ग्रहीय गति के तीन नियमों की जो अवधारणा की गई थी ये जोहानस केपलर के द्वारा की गई थी। Option number D Johannes Kepler. प्रश्न के लिए option number D right answer हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक स्वपोषीय जीव की कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकताओं को किसके द्वारा पूरा किया जाता है? तो एक स्वपोषीय जीव की कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकताओं को पूरा किया जाता है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में पानीपत की लड़ाई हुई थी और 1526 ईस्वी में लड़ाई हुई थी और बाबर जीत गया था। इसके बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना भी की थी 1526, जो पहला क्वेश्चन या दूसरा तीसरा क्वेश्चन कौन सा था जिसमें मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में पानीपत की लड़ाई 1526 ईस्वी। एचआईवी का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है? तो एचआईवी का फुल फॉर्म पूर्ण रूप है आपका human immuno deficiency virus. Option number B human immuno deficiency virus, ये एचआईवी का पूर्ण रूप है, फुल फॉर्म है, ऑप्शन नंबर बी। आकाशगंगा या मिल्की वे वर्गीकृत की गई है किसमें? तो आकाशगंगा या मिल्की वे ये सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में वर्गीकृत की गई है। ऑप्शन नंबर ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में आकाशगंगा या मिल्की वे को वर्गीकृत किया गया है। जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जीवाश्मों अध्ययन राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? तो हमें जो मूल अधिकार मिले हैं भारतीय नागरिकों को अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक मिले हैं। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक द्वारा मूल अधिकार मिले हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? तो धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है आपका lead. Option number C lead ये एक धातु है और ये धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है। Option number C lead right answer है।
हड़प्पा सभ्यता किस युगीन की सभ्यता है, किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युग की या कांस्य युगीन सभ्यता कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। समान पदार्थ के अणुओं के बीच आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? तो यदि समान पदार्थों के बीच में, अणुओं के बीच में आकर्षण बल हो तो उसको ससंजक बल कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी ससंजक बल राइट आंसर है। शिक्षा के अधिकार को भारतीय संविधान में वर्ष डैश में एक मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया था। तो शिक्षा के अधिकार को 2002 में मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया था। ऑप्शन नंबर डी 2002 में मौलिक अधिकार के रूप में शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया था। किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? तो कोई भी प्रोग्राम होता है उसमें जो बग होता है ये एक एरर होता है। ऑप्शन नंबर बी एरर होता है बग। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। मैसूर महल डैश का निवास स्थान था। तो जो मैसूर महल है ये आपका वाडियारों का निवास स्थान था। ऑप्शन नंबर बी वाडियारों का निवास स्थान था मैसूर महल। रोवा वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? तो रोवा वन्य जीव अभ्यारण्य ये आपका त्रिपुरा राज्य में पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर डी त्रिपुरा राज्य राइट आंसर हो जाएगा रोवा वन्यजीव अभ्यारण्य के लिए। शरीर के किस अंग का संबंध सूखा रोग या रिकेट्स से होता है? तो सूखा रोग या रिकेट्स हड्डियां प्रभावित होती हैं। ऑप्शन नंबर डी हड्डियां प्रभावित होती हैं। विटामिन डी की कमी से ये रोग होता है, इसलिए विटामिन डी भरपूर मात्रा में लीजिए, टेस्ट करा लीजिएगा अपना, किसी के में कम हो तो थोड़ा बहुत धूप में बैठा कीजिए, सुबह वाली धूप, बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग वाली, ऐसा नहीं दोपहर के दो बजे बैठ गए और तंदूर बन गए। पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो पानीपत के युद्ध में बाबर जीता था उसकी सैन्य कुशलता के कारण। ऑप्शन नंबर बी सैन्य कुशलता के कारण बाबर जो है पानीपत का युद्ध जीता था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से क्या वेरीसेला जोस्टर नामक वायरस के कारण होता है? तो वेरीसेला जोस्टर नामक जो वायरस है उसके कारण होगा चेचक रोग। ऑप्शन नंबर बी चेचक रोग वेरीसेला जोस्टर नामक वायरस के कारण होता है। आकाशगंगा या मंदाकिनी में तारों की संख्या बताइए। तो आकाशगंगा या मंदाकिनी इसमें जो तारों की संख्या होती है लगभग एक लाख मिलियन, कितने? एक लाख मिलियन लगभग। ऑप्शन नंबर ए यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाई आपकी horticulture. Option number D horticulture right answer है। निम्नलिखित में से किस अधातु में धातु ही चमक पाई जाती है? तो है अधातु लेकिन धातु ही चमक पाई जाती है ग्रेफाइट और आयोडीन दोनों में। ऑप्शन नंबर सी दोनों ही चमकते हैं, धातु ही चमक पाई जाती है ग्रेफाइट और आयोडीन में। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो question answer pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर pdf मिल जाएगी। pdf जो है आपकी वो तीन सौ रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपए में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले, बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो। निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको पीडीएफ को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय बताइए। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय था आपका व्यापार। ऑप्शन नंबर ए व्यापार सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय था। निम्नलिखित में से किसने पहली बार विद्युत क्षेत्र की अवधारणा प्रस्तुत की थी? तो पहली बार विद्युत क्षेत्र की अवधारणा माइकल फैराडे ने प्रस्तुत की थी। Option number C Michael Faraday right answer है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 43 बी को डैश के रूप में जोड़ा गया। तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 43 बी को राज्य के निर्देशक तत्व के रूप में जोड़ा गया। ऑप्शन नंबर सी राज्य के निर्देशक तत्व राइट आंसर है। मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो जो मेमोरी शब्द है ये आपका storage, option number D storage से संबंधित है मेमोरी शब्द। ऑप्शन नंबर डी यहां पर स्टोरेज राइट आंसर है। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पट्टचित्र कला शैली किस भगवान को समर्पित है? तो पट्टचित्र कला शैली यह समर्पित है भगवान जगन्नाथ को। ऑप्शन नंबर सी भगवान जगन्नाथ को पट्टचित्र कला शैली समर्पित है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस मंदिर को, किस मंदिर में आपको गोपुरम दिख जाएंगे? गोपुरम दिख जाएंगे। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा शिव मंदिर चिदम्बरम में आपको गोपुरम दिख जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से कौन सी बीमारी एक परजीवी के कारण होती है? तो एक परजीवी के कारण होता है आपका malaria. Option number B malaria right answer हो जाएगा। बाबर की इब्राहिम लोधी पर विजय का कारण क्या था? तो बाबर की इब्राहिम लोधी पर विजय का कारण था तोपखाने। ऑप्शन नंबर बी बाबर के पास तोपखाने थे। ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग है? तो एक संक्रामक रोग है आपका खसरा। ऑप्शन नंबर यहां पर भी खसरा एक संक्रामक रोग है। जीवों एवं वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा बताइए। तो जीवों और वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा है आपकी पारिस्थितिकी। ऑप्शन नंबर बी पारिस्थितिकी राइट आंसर है। प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड किसे कहा जाता है? तो प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड ये आपका आकाश गंगा को कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आकाश गंगा राइट आंसर है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यताएं अनुच्छेद संतावन निर्धारित करता है। ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद संतावन राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन जो है उपधातु की श्रेणी में आता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहां जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ ये सभी उपधातु की श्रेणी में आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। इनमें से सभी जो है ये आपकी उपधातु की श्रेणी में आते हैं। Option number D right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी इनमें से कौन थे? हड़प्पा सभ्यता के निवासी, तो याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। ऑप्शन नंबर बी वो शहरी थे। Option number B right answer है।
विद्युत द्विध्रुव का कुल आवेश कितना होता है? तो इलेक्ट्रिक डाइपोल, जिसको इंग्लिश में इलेक्ट्रिक डाइपोल बोलते हैं, हिंदी, हिंदी में विद्युत द्विध्रुव, इसका जो आवेश होता है वो शून्य होता है। ऑप्शन नंबर बी शून्य आवेश राइट आंसर है। भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद निर्देशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग के बारे में बताता है? तो निर्देशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग के बारे में यदि हम जानेंगे तो ये सैंतीस, अनुच्छेद नंबर सैंतीस बताएगा। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद नंबर सैंतीस राइट आंसर है। पीसी का अर्थ क्या होता है? तो पीसी का अर्थ होता है आपका पर्सनल कंप्यूटर, व्यक्तिगत कंप्यूटर। ऑप्शन नंबर सी व्यक्तिगत कंप्यूटर होता है पीसी का अर्थ। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने लंदन में sir William Hutt Curzon Wyllie की हत्या की थी? तो sir William Hutt Curzon Wyllie की जो हत्या की थी मदन लाल ढींगरा ने की थी। Option number C Madan Lal Dhingra right answer है। निम्न में से कौन सा या कौन सी अंतर्जनित बलों का परिणाम नहीं है? तो अंतर्जन, अंतर्जनित बलों का परिणाम नहीं है आपका समुद्री तरंग। ऑप्शन नंबर सी समुद्री तरंग राइट आंसर है। निम्न में से कौन सी जल में घुलनशील विटामिन है? तो जल में घुलनशील विटामिन है आपका vitamin C. Option number C vitamin C जल में घुलनशील विटामिन है। बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? तो तुलुगमा नीति का प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी पानीपत का प्रथम युद्ध राइट आंसर है। एड्स मानव प्रतिरक्षाहीनता विषाणु एचआईवी के द्वारा होते हैं। ये किस प्रकार के विषाणु होते हैं? तो एचआईवी विषाणु ये रिट्रो विषाणु कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए रिट्रो विषाणु कहलाते हैं। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? तो वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है फाइकोलॉजी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी फाइकोलॉजी राइट आंसर हो जाएगा। तारों के अतिरिक्त आकाशगंगा में पाए जाते हैं, तो तारों के अतिरिक्त आकाशगंगा में गैस एवं धूल के कण पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? तो भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी दी गई है आपका अनुच्छेद 19 में। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 19 राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है? तो एक यौगिक, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं अमोनिया एक यौगिक है। ऑप्शन नंबर डी अमोनिया एक यौगिक है। सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? तो सिंधु सभ्यता के जो घर बने थे वो ईंट के बने थे। ऑप्शन नंबर ए ईंट से बने थे घर। निम्नलिखित में से किसे गॉस नामक इकाई में मापा जाता है? तो गॉस नामक इकाई में चुंबकीय प्रेरण को मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए चुंबकीय प्रेरण को गॉस नामक इकाई में मापा जाता है। अमित भारत में लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता है। निर्वाचन क्षेत्रों की अधिकतम सीमा कितनी है जहां जहां से वह लड़ सकता है? तो यदि कोई भी व्यक्ति लोकसभा चुनाव लड़ सकता है, लड़ना चाहता है तो अधिकतम दो जगह से लोकसभा चुनाव लड़ सकता है। ऑप्शन नंबर सी। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? तो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है आपका super computer. Option number A super computer right answer हो जाएगा। वीर सुरेंद्र साई निम्न स्थान के रहने वाले एक स्वतंत्रता सेनानी थे। तो वीर सुरेंद्र साई उड़ीसा के रहने वाले एक स्वतंत्रता सेनानी थे। ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा के रहने वाले स्वतंत्रता सेनानी थे।
आलू यट्टू राज्य का लोक एक आलू यट्टू राज्य कहाँ का एक लोक नृत्य है? तो आलू यट्टू ये नागालैंड का एक लोक नृत्य है। Option number B Nagaland right answer है। डैश जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें कवक या फंगी का अध्ययन होता है। तो जीव विज्ञान की एक शाखा है आपकी माइकोलॉजी, जिसमें कवक या फंगी का अध्ययन होता है। ऑप्शन नंबर ए। बाबर की मृत्यु कब और कहाँ हुई? तो बाबर मरा था 1530 में आगरा में। ऑप्शन नंबर सी, आगरा में 1530 में बाबर की जो है मृत्यु हुई थी। चेचक के टीके टीका किसने प्रदान किया? तो चेचक का टीका यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, Edward Jenner, option number A चेचक के टीके के लिए प्रसिद्ध हैं। Option number A Edward Jenner right answer है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट डैश की एक इकाई है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये आपकी ऊर्जा की इकाई है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी, ऊर्जा की इकाई है electron volt. Option number D प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन संस्थापक के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक में से एक राम प्रसाद बिस्मिल जी इसमें शामिल थे। तो option number A Ram Prasad Bismil ji इसमें शामिल थे, याद रखना। अगला क्वेश्चन, चुंबकीय डिस्क पर किस परत का, किस पदार्थ की परत होती है? तो चुंबकीय डिस्क पर आपकी आयरन ऑक्साइड की परत होती है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन हैं? तो राज्य विधानमंडल में महाराष्ट्र में जो है राज्य विधानमंडल में दो सदन है, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सा स्थान तांबे की खानों के लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे की खान के लिए <clears throat> Khetri, option number A Khetri, ये तांबे की खानों के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। तो यहां पर आपका option number A right answer हो जाएगा। सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता की समकालीन नहीं थी? नहीं थी पूछा गया है। तो देखो, <clears throat> मिस्र की सभ्यता की समकालीन थी, मैसोपोटामिया की सभ्यता की भी समकालीन थी, चीन की भी सभ्यता की समकालीन थी, ग्रीक की सभ्यता की समकालीन नहीं थी। तो यहां पर आपका <clears throat> ऑप्शन नंबर डी गलत है, बाकी तीनों के समकालीन थी। निम्नलिखित में से किसकी विमा रैखिक संवेग की विमा के समान होती है? तो रैखिक संवेग और आवेग इन दोनों की विमाएं समान होती है। किस किसकी? रैखिक संवेग और आवेग, इन दोनों की विमाएं समान होती हैं, याद रखना। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह कौन सा मानक साधन है जिसके द्वारा भारत में चुनाव कराए जाते हैं? तो भारत में चुनाव कराए जाते हैं ईवीएम के तहत, मतलब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के तहत भारत में चुनाव होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापते हैं? तो कंप्यूटर में किसी भी शब्द की जो लंबाई मापी जाती है ये मापी जाती है आपकी बिट में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी बिट में किसी भी शब्द की लंबाई मापी जाती है। स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है या गलत है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने ब्रह्म समाज की स्थापना नहीं की थी। ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्म समाज की स्थापना नहीं की थी, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक लिखी थी, उनका जन्म गुजरात में हुआ था और आर्य समाज की स्थापना की थी। ब्रह्म समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने नहीं की थी।
बागमारा कीट भोजी घटपर्णी या पिचर प्लांट अभ्यारण्य निम्न में से किस राज्य में है? तो पिचर प्लांट ये मेघालय में है। ऑप्शन नंबर बी मेघालय में है पिचर प्लांट अभ्यारण्य। गुर्दे या किडनी की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई बताइए। तो गुर्दे किडनी की संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई होती है नेफ्रॉन, जिसको हिंदी में बोलते हैं वक्काणु। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। भारत में मुगल साम्राज्य के संस्थापक तो आपको बता चुके हैं Babur, option number A Babur. निम्नलिखित में से कौन सा एक महामारी जनित रोग नहीं है? महामारी जनित मतलब छुआछूत या एक दूसरे से बढ़ता नहीं है, फैलता नहीं है जल्दी जल्दी। तो यहाँ पर जो रोग है पोलियो, पोलियो ऐसे बढ़ता फैलता नहीं है, बाकी चीजें फैल सकती हैं, महामारी का रूप, रूप ले सकती हैं, कई लोगों को पूरे एक शहर को, एक गांव को कवर कर सकती हैं या और ज्यादा जगह बढ़ सकती हैं। आकाशगंगा एक क्या है? तो आकाशगंगा जो है तारों का एक विशाल समूह कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी तारों का एक विशाल समूह कहलाता है आकाशगंगा। फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को फ्लोरीकल्चर कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी फ्लोरीकल्चर फूलों के संवर्धन का विज्ञान है। एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो एक ही प्रकार का जो परमाणु है प्राकृत तत्व में मिलता है। ऑप्शन नंबर सी प्राकृत तत्व राइट आंसर है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत एक राज्यों का संघ है? तो भारत एक राज्यों का संघ है, अनुच्छेद एक में मिलता है। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद एक राइट आंसर है। <clears throat> Sindhu घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़, घोड़े के अवशेष सुरकोटदा में मिले हैं। Option number A right answer है। बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणनफल द्वारा निरूपित किया जाता है। तो बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणनफल द्वारा कार्य को निरूपित करते हैं। ऑप्शन नंबर बी कार्य राइट आंसर है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानूनों के समान संरक्षण और कानूनों के समक्ष समानता प्रदान करता है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद चौदह ये कानूनों के, के समान संरक्षण और कानूनों के समक्ष समानता प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर सी। मेगाबाइट में मापते हैं क्या? तो मेगाबाइट आपका कंप्यूटर की स्मृति क्षमता मापेंगे मेगाबाइट में। Option number D right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन किताब, किताब उल हिंद का लेखक था जिसने अपनी पुस्तक में आरंभिक ग्यारहवीं शताब्दी में भारत का महत्वपूर्ण विवरण किया है? तो Kitab ul Hind Al Biruni, option number B Al Biruni ने लिखी थी किताब उल हिंद। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में स्थित है? तो लद्दाख में आपका स्थित है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, option number D Hemis <clears throat> right answer है। लसिका या लिम्फ डैश पर आक्रमण करता है। तो लसिका या लिम्फ ये आपका जीवाणु या बैक्टीरिया पर आक्रमण करता है, ऑप्शन नंबर डी। बाबर ने भारत पर किस वर्ष या ईस्वी में आक्रमण किया? तो बाबर ने आक्रमण किया था 1526 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी। रोगों को फैलाने वाले कीटों को क्या कहा जाता है? तो जो रोग फैलाते हैं उनको वेक्टर कहा जाता है, उन कीड़ों को वेक्टर कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा में है? तो हमारा सौर मंडल है मंदाकिनी में, option number A Mandakini right answer है। डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी में झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो भारत को कहा गया है राज्यों का संघ।
ऑप्शन नंबर डी, राज्यों का संघ। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनेगा? तो शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देंगे तो मिश्रण तैयार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, मिश्रण। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? कालीबंगन पड़ता है आपका राजस्थान राज्य में। ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान राज्य राइट आंसर है। एक फ्यूज निम्न में से किससे विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है? तो फ्यूज ओवरलोडिंग या अतिभारण से विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति डैश द्वारा की जाएगी। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। भारत का राष्ट्रपति करता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति। स्टोरेज माध्यम की इकाई क्षमता क्षमता की इकाई क्या है? तो स्टोरेज माध्यम को हम बाइट में मापते हैं, option number A. Kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, byte में मापते हैं, केबी, जीबी, टीबी। लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन निम्न में से किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1931 में, ऑप्शन नंबर सी। अभिसारी परतों के किनारों के टकराव द्वारा क्या, किसका निर्माण होता है? तो पर्वतीय संरचनाएं बनती हैं, option number C right answer है। गर्भनाल में कितनी धमनियां होती हैं? तो गर्भनाल में आपकी दो धमनियां होती हैं, ऑप्शन नंबर बी दो धमनियां राइट आंसर हो जाएगा। वह जीव जो पौधों व जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं क्या कहलाते हैं? तो पौधों व जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं उनको रोगजनक कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए। आकाशगंगा मंदाकिनी सबसे पहले किसने देखी थी? तो आकाशगंगा मंदाकिनी सबसे पहले गैलीलियो ने देखी थी, ऑप्शन नंबर ए। आप पूछा गया कि पुष्पों का अध्ययन इनमें से क्या कहलाता है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं पुष्पों के अध्ययन के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन के लिए? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एंथोलॉजी, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो, अकबरनामा की रचना किसके द्वारा की गई? तो अकबरनामा जो लिखा गया यह लिखा गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में देखिए अबुल फजल। अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर अबुल फजल राइट आंसर है। मत्स्य महाजनपद की राजधानी कहां थी? तो आपको पता होगा कि 16 महाजनपद फेमस हैं, हिस्ट्री का क्वेश्चन है। मत्स्य महाजनपद की जो राजधानी थी वो थी आपकी Viratnagar, option number D Viratnagar Matsya महाजनपद की राजधानी थी। पंजाब के राजा रणजीत सिंह की राजधानी कहां पर थी? तो पंजाब के राजा रणजीत सिंह जी, इनकी राजधानी थी आपकी Lahore, option number A Lahore right answer हो जाएगा। कौन सा विटामिन गर्म होने पर नष्ट हो जाता है? तो याद रखना जिस सब्जी में जिस फल में विटामिन सी पाया जाएगा वो गर्म होने पर नष्ट हो जाता है विटामिन सी। याद रखना विटामिन सी को गर्म करोगे तो नष्ट हो जाएगा, इसलिए नींबू को आप अलग से खा लो, आप यदि खाने में निचोड़ दोगे तो खट्टापन तो आ जाएगा लेकिन उसका विटामिन सी नष्ट हो जाएगा। ऐसे ही आंवला वगैरह सबका रोल रहता है, गर्म करने पर विटामिन सी नष्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है आपका अमरकंटक की चोटी या अमरकंटक की पहाड़ियों से। एक निकली है नर्मदा निकली नर्मदा नदी और दूसरी सोन नदी, ये दोनों ही अमरकंटक की पहाड़ी से निकली हैं, नर्मदा नदी और सोन नदी। आपको कमेंट करके बताना है नर्मदा और सोन अमरकंटक की पहाड़ी से निकली है, किस प्रदेश से निकलती हैं? नर्मदा नदी और सोन नदी किस प्रदेश से निकलती है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, एक आपका ऑप्शन है छत्तीसगढ़ और दूसरा ऑप्शन है मध्य प्रदेश।
नर्मदा और सोन नदी कहां से निकलती हैं? छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो याद रखिएगा दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है आपकी गोदावरी नदी। ऑप्शन नंबर एक गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदियों में से एक है। कर्म ही पूजा है किसका कथन है? तो कर्म ही पूजा है महात्मा गांधी जी का कथन है। Option number A Mahatma Gandhi ji right answer है। नंदी हिल्स किस शहर के पास बसा हुआ है? तो नंदी हिल्स ये आपका मैसूर के पास बसा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए प्रसिद्ध है नंदी हिल और मैसूर भी फेमस है, आप सभी को पता होगा। तो नंदी हिल कहां पर है? ये मैसूर के पास स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि कन्नड़ भाषा के आदि कवि इनमें से कौन थे? कन्नड़ भाषा की बात हो रही है तो याद रखना कन्नड़ भाषा के बहुत फेमस आदि कवि थे पंपा। ऑप्शन नंबर बी, ये कन्नड़ भाषा के आदि कवि हैं पंपा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। गंग वंश की प्रथम राजधानी कहां थी? तो जो गंग वंश था उसकी प्रथम राजधानी थी आपकी कोलार, जो कि कर्नाटक में पड़ता है। Option number C Kolar. KGF जो मूवी बनी है ना कोलार गोल्ड फील्ड, इसी पे बनी है यही कोलार। और ये जो कोलार था ये गंग वंश की प्रथम राजधानी थी। ऑप्शन नंबर सी। एक माइक्रोफैरेड कितने फैरेड के बराबर होता है? तो याद रखो एक माइक्रोफैरेड जो होता है ये आपका होता है दस के ऊपर माइनस छह की घात फैरेड के बराबर। ऑप्शन नंबर बी दस के ऊपर माइनस छह की घात फैरेड के बराबर एक माइक्रोफैरेड होता है। कौन सा गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? तो याद रखिएगा चूने के पानी को दूधिया ये कर देता है carbon dioxide, CO2 gas. Option number C यहां पर CO2 gas या कार्बन डाइऑक्साइड राइट आंसर है। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो नागार्जुन सागर परियोजना ये आपकी कृष्णा नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर एक कृष्णा नदी राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला ये आपकी स्थित है पूना में, पुणे या पूना। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। अरब सागर की रानी किसको कहा जाता है? अरब सागर की रानी, तो याद रखना कोचीन नगर को अरब सागर की रानी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए कोचीन नगर को अरब सागर की रानी कहा जाता है। मोटर कार का आविष्कार किसने किया था? तो जो मोटर कार है इसका आविष्कार किया था कार्ल बेंज ने। ऑप्शन नंबर बी में देखिए आपको कार्ल बेंज ऑप्शन है, तो कार्ल बेंज ने मोटर कार का आविष्कार किया था। Option number B. सबसे दुर्लभ क्षार क्या है? तो सबसे दुर्लभ क्षार यहां पर आपको तीन ऑप्शन दिए हैं, अमोनिया, NaOH और KOH। इसमें से अमोनिया ऑप्शन नंबर ए सबसे दुर्लभ क्षार है। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को किस नदी पर पराजित किया था, किस नदी के किनारे? तो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के किनारे पराजित किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, नर्मदा नदी के किनारे पराजित किया था। किसी देश की आर्थिक वृद्धि का उत्तम मापांक क्या होता है? तो किसी भी देश की आर्थिक वृद्धि का उत्तम मापांक आर्थिक फाइनेंशियल जीडीपी याद रखना, जीडीपी से हम मापते हैं कि वो देश कैसा जो है आर्थिक वृद्धि फाइनेंशियल वृद्धि कैसी कर रही है, ग्रोथ कैसी है।
Option number A GDP. Comment करके बताइए जीडीपी का फुल फॉर्म। आप में से किस किस को जीडीपी का फुल फॉर्म पता है कमेंट करो, और जिसको नहीं पता लिख देना कमेंट में कि सर जीडीपी का फुल फॉर्म नहीं पता, बता दो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। जिसको भी नहीं पता कमेंट कर दो कि सर जीडीपी का फुल फॉर्म नहीं पता, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा कमेंट में। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे कि विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? तो विश्व में सबसे पहले सबसे पुराना खाद्यान्न है आपका जौ। ऑप्शन नंबर सी में आपको जौ दिख रहा है, ये सबसे पुराना खाद्यान्न है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो question answer pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर pdf मिल जाएगी। pdf जो है आपकी वो तीन सौ रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपए में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले, बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको pdf को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है। नाजीवाद का मुख्य संस्थापक कौन था? तो याद रखना नाजीवाद का मुख्य संस्थापक था आपका एडोल्फ हिटलर। हिटलर के बारे में आप सभी जानते होंगे। Option number C Adolf Hitler right answer है। पानी का अणुभार कितना होता है? तो पानी का अणुभार एच टू ओ, पानी जो हम पीते हैं, अठारह ए एम यू इसका अणुभार होता है। कितना होता है? ऑप्शन नंबर सी अठारह ए एम यू। सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व इनमें से कौन सा है? सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से फ्लोरीन, ये सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व कहलाता है। Option number A fluorine right answer हो जाएगा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए कि मोमबत्ती की लौ का बाहरी भाग किसकी मौजूदगी के कारण नीला दिखाई देता है? तो मोमबत्ती का जो है लौ का जो बाहरी भाग होता है वो नीला दिखाई देता है नाइट्रोजन की मौजूदगी के कारण। ऑप्शन नंबर बी नाइट्रोजन की मौजूदगी के कारण मोमबत्ती का बाहरी भाग नीला दिखाई देता है। पित्त का उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो याद रखना पित्त का उत्सर्जन होता है आपका यकृत के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यकृत के द्वारा पित्त का उत्सर्जन होता है। जैन धर्म के संस्थापक किसे माना जाता है? तो जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है ऋषभदेव को। ऑप्शन नंबर ए ऋषभदेव जी को जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है। संपूर्ण क्रांति का नारा किसके द्वारा दिया गया? तो संपूर्ण क्रांति का नारा दिया गया था जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा। Option number B Jayaprakash Narayan ji ने संपूर्ण क्रांति का जो है नारा दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, जोग गरसोप्पा झरना किस राज्य में स्थित है? तो जोग गरसोप्पा झरना <clears throat> ये पड़ता है आपका कर्नाटका राज्य में। ऑप्शन नंबर बी में आपको कर्नाटक राज्य दिख रहा है, यहां पर जोग गरसोप्पा झरना पड़ता है। एफिल टावर कहां पर स्थित है? तो प्रसिद्ध एफिल टावर ये आपका पड़ता है France. Option number A France right answer हो जाएगा। मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो मलेशिया जो देश है उसमें राष्ट्रीय खेल है बैडमिंटन।
हमारे भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आपको। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय खेल। वेदों की रचना किस भाषा में की गई? तो जो वेद लिखे गए थे ये लिखे गए थे आपके संस्कृत भाषा में। वेदों को संस्कृत भाषा में लिखा गया था। Option number D right answer है। जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में किसने केसर ए हिंद की उपाधि लौटा दी थी? तो याद रखना केसर ए हिंद की उपाधि मिली थी महात्मा गांधी जी को। और इन्होंने क्या किया था, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तब केसर ए हिंद की उपाधि महात्मा गांधी जी ने लौटा दी थी। साइमन कमीशन किसके शासनकाल में भारत आया था? तो साइमन कमीशन आया था लॉर्ड इरविन के समय भारत में। Option number A Lord Irwin के समय साइमन कमीशन भारत आया था। किसके चारों ओर भूकंप की सबसे सक्रिय पेटी है? तो यहां महासागरों के नाम दिए गए हैं। सबसे सक्रिय पेटी है आपकी प्रशांत महासागर के चारों ओर। प्रशांत महासागर में बहुत ज्यादा अधिक भूकंप आने की संभावना रहती है। ऑप्शन नंबर ए प्रशांत महासागर के चारों ओर राइट आंसर है। चीन का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा चीन का मैनचेस्टर ये कहा जाता है शंघाई को। ऑप्शन नंबर बी शंघाई को चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है। मानचित्र में नदी को किस रंग से दिखाया जाता है? तो मानचित्र आप देखेंगे तो नदी को नीले रंग से दिखाया जाता है। किस रंग से? नीले रंग से नदी को दिखाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। डोलेराइट किस प्रकार की चट्टान है? तो डोलेराइट वो है एक अग्नेय प्रकार की चट्टान। ऑप्शन नंबर ए डोलेराइट एक अग्नेय प्रकार की चट्टान है, राइट आंसर हो जाएगा। धारवाड़ का पठार किस राज्य में स्थित है? तो धारवाड़ का पठार ये पड़ता है आपका कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन नंबर सी कर्नाटका राज्य राइट आंसर हो जाएगा धारवाड़ के पठार के लिए। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय मानव संग्रहालय ये आपका भोपाल में स्थित है। Option number B Bhopal right answer हो जाएगा। कमेंट करके बताइए भोपाल कहां की राजधानी है, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश? भोपाल कहां की राजधानी है, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया कि राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। दो देशांतर के बीच कितने मिनट का अंतर होता है? तो दो देशांतरों के बीच आपका लगभग चार मिनट का अंतर होता है। ऑप्शन नंबर ए चार मिनट का अंतर होता है दो देशांतरों के बीच में। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे कि राष्ट्रीय मानचित्र संस्थान कहां पर है? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय मानचित्र संस्थान ये आपका पड़ता है कोलकाता में। ऑप्शन नंबर सी कोलकाता में है राष्ट्रीय मानचित्र संस्थान। Option number C right answer है। ब्राजील के उष्ण आर्द्र वनों को क्या कहा जाता है? तो ब्राजील में जो उष्ण आर्द्र वन है उसको सेलवास वन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सेलवास वन कहा जाता है उष्ण आर्द्र वनों को। ग्रीनलैंड द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो जो ग्रीनलैंड द्वीप पड़ता है ये आपका आर्कटिक महासागर में है। ग्रीनलैंड द्वीप कहां पर है? आर्कटिक महासागर में है। ऑप्शन नंबर डी आर्कटिक महासागर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि सिमलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में पड़ता है? तो सिमलीपाल अभ्यारण्य ये आपका उड़ीसा राज्य में पड़ेगा। ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा राज्य में पड़ेगा सिमलीपाल अभ्यारण्य।
हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात ये आपका पड़ेगा स्वर्ण रेखा नदी पर। ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडरू जलप्रपात पड़ेगा option number A. Gateway of India का निर्माण कब किया गया था? तो गेटवे ऑफ इंडिया इसका निर्माण किया गया था आपका 1911 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी 1911 ईस्वी राइट आंसर है। अभय घाट का संबंध किससे है? तो जो अभय घाट है इसका संबंध है आपका मोरारजी देसाई जी से। ऑप्शन नंबर डी में मोरारजी देसाई जी लिखा है, इससे अभय घाट का संबंध है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। ग्रैमी पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो याद रखना जो ग्रैमी पुरस्कार दिया जाता है ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, म्यूजिक के क्षेत्र में ग्रैमी अवार्ड दिया जाता है। Option number B. Bihar विभूति के नाम से किसे जाना जाता है? बिहार विभूति, तो याद रखना बिहार विभूति के नाम से डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह जी को जाना जाता है। Option number A Anugrah Narayan Singh ji को बिहार विभूति के नाम से जाना जाता है। किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित कर ली थी? तो दिल्ली से आगरा राजधानी को शिफ्ट कर लिया था सिकंदर लोधी ने। Option number A Sikandar Lodhi ने दिल्ली से आगरा राजधानी को स्थानांतरित कर लिया था। पाकिस्तान का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? सबसे पहला गवर्नर जनरल पाकिस्तान का, तो याद रखना सबसे पहला पाकिस्तान का गवर्नर जनरल था Mohammad Ali Jinnah. Option number C Mohammad Ali Jinnah right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। CIA कहां की एक गुप्तचर संस्था है? तो याद रखिएगा CIA ये आपकी यूएसए की एक गुप्तचर संस्था है। ऑप्शन नंबर डी यूएसए की एक गुप्तचर संस्था है आपकी सीआईए। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। संसार की सबसे गहरी नदी कौन है? तो संसार की सबसे गहरी नदी देखेंगे तो अमेजन नदी, ये संसार की सबसे गहरी नदी कहलाती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी अमेजन नदी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस ये मनाया जाता है आपका 31 अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर डी 31 अक्टूबर राइट आंसर हो जाएगा। जीभ में कितने प्रकार के स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं? तो हमारी जीभ में जो स्वाद कलिकाएं होती हैं वो चार प्रकार की स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं। ऑप्शन नंबर सी चार प्रकार की स्वाद कलिकाएं जीभ में मौजूद होती हैं। नासा कहां स्थित है? तो नासा जो आपका स्थित है यह है आपका वॉशिंगटन डीसी में। Option number C Washington DC में जो है नासा स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। शिमला समझौता किस वर्ष में हुआ था? तो जो शिमला समझौता हुआ था ये आपका 1972 में हुआ था शिमला समझौता। ऑप्शन नंबर बी 1972 राइट आंसर है। भारतीय संसद भवन का प्रारूप किसने तैयार किया? तो जो भारतीय संसद भवन है इसका प्रारूप एडविन लुटियंस ने तैयार किया था। Option number D Edwin Lutyens ने भारतीय संसद भवन का प्रारूप तैयार किया था। जलियांवाला बाग नरसंहार किस वर्ष हुआ था? तो जलियांवाला बाग नरसंहार ये सन 1919 में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सन 1919 राइट आंसर है। भारत का प्राचीनतम तेल भंडार कौन सा है? तो भारत का सबसे पुराना तेल भंडार है आपका डिगबोई असम वाला। Option number B Digboi Assam right answer है। गांधी जी के राजनीतिक गुरु इनमें से कौन थे? तो गांधी जी अपने राजनीतिक गुरु मानते थे गोपाल कृष्ण गोखले जी को। Option number C Gopal Krishna Gokhale ji right answer है।
विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है? तो विंग्स ऑफ फायर ये जो पुस्तक है ये एपीजे अब्दुल कलाम जी की पुस्तक है लिखी। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। किडनी स्टोन का कारण क्या होता है? तो जो किडनी स्टोन बनती है ये आपकी कैल्शियम ऑक्सलेट से बनती है। Option number A calcium oxalate right answer है। एक्सेल में कुल कितने कॉलम होते हैं? तो यदि आप एक्सेल में देखेंगे तो कुल दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं एक्सेल में। ऑप्शन नंबर सी दो सौ छप्पन कॉलम राइट आंसर हो जाएगा। हरा सोना के रूप में किसे जाना जाता है? तो हरा सोना कहा जाता है चाय को। ऑप्शन नंबर ए, चाय की पत्ती हरे कलर की होती है, हरा सोना कहा जाता है चाय को। Option number A. MS Office क्या है? तो जो एमएस ऑफिस है ये एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। कीमोथेरेपी किस बीमारी के इलाज के लिए प्रयोग की जाती है? तो कीमोथेरेपी ये कैंसर के इलाज के लिए <clears throat> प्रयोग की जाती है। ऑप्शन नंबर बी कैंसर के इलाज के लिए कीमोथेरेपी का यूज होता है। मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मानव का जो वैज्ञानिक नाम है वो है आपका Homo sapiens. Option number A Homo sapiens मानव का वैज्ञानिक नाम है। त्रिरत्न किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिरत्न ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। Option number B, option number C बौद्ध धर्म से संबंधित त्रिरत्न। भारतीय नोट पर कितनी भाषाएं में लिखा होता है? तो देखिए पंद्रह भाषाएं होती हैं और एक हिंदी और एक इंग्लिश मिला के टोटल सत्रह भाषाएं होती हैं। हिंदी इंग्लिश को छोड़ के पंद्रह भाषाएं और होती हैं, तो टोटल सत्रह भाषा। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। एयर कंडीशनर का आविष्कार किसने किया? तो एयर कंडीशनर का आविष्कार विलिस कैरियर ने किया। ऑप्शन नंबर यहां पर D Willis Carrier right answer है। हमारे संविधान में आपातकालीन प्रावधान किस देश से लिए गए हैं? तो आपातकालीन प्रावधान, एक काम कीजिए, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपातकाल के प्रावधान किससे लिए गए हैं। अमेरिका, आयरलैंड, ऑस्ट्रेलिया या जर्मनी, आपातकाल के प्रावधान कहां से लिए गए हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन पूछा गया है कि अशोक का संबंध किस वंश से था? तो सम्राट अशोक जो थे ये आपके मौर्य वंश से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश से संबंधित थे सम्राट अशोक। Option number A. Chandrayaan प्रथम किस वर्ष छोड़ा गया था? तो चंद्रयान फर्स्ट ये छोड़ा गया था आपका 2008 में। ऑप्शन नंबर डी 2008 में चंद्रयान प्रथम को छोड़ा गया था, याद रखिएगा। हेल्प मेन्यू के लिए कंप्यूटर में किस बटन का प्रयोग किया जाता है? तो हेल्प मेन्यू के लिए कंप्यूटर में F1 की का फंक्शन की वन का यूज किया जाता है, F1 का यूज किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। मसालों की रानी के रूप में किसे जाना जाता है? तो मसालों की रानी के रूप में इलायची को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी इलायची राइट आंसर है। ग्राउंड लेवल में बैडमिंटन नेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो ग्राउंड लेवल में बैडमिंटन नेट की जो ऊंचाई होती है वो एक दशमलव पांच दो चार मीटर होती है। ऑप्शन नंबर ए एक दशमलव पांच दो चार मीटर।
अगला क्वेश्चन देखिए, गुलाम वंश का संस्थापक इनमें से कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, ये गुलाम वंश का संस्थापक था। Option number B Qutubuddin Aibak right answer है। कोरिया किस देश की मुद्रा है? कोरिया देश की मुद्रा क्या है? तो कोरिया देश की मुद्रा है आपकी won. Option number A, option number D won चलता है कोरिया में। कल्पना चावला के अंतरिक्ष शटल का नाम क्या था? तो कल्पना चावला जिस अंतरिक्ष शटल से गई थी उसका नाम था आपका Columbia. Option number B Columbia right answer है। विधायी शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो विधायी शक्तियां आपकी संसद में निहित होती हैं। ऑप्शन नंबर सी संसद राइट आंसर है। बांग्लादेश ने अपने संविधान को किस वर्ष अंगीकृत किया? तो बांग्लादेश का संविधान लागू हुआ था 1972 में। ऑप्शन नंबर बी 1972 राइट आंसर है। जलीकट्टू किस राज्य का प्रसिद्ध खेल है? तो जलीकट्टू तमिलनाडु का प्रसिद्ध खेल है। ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु का प्रसिद्ध खेल है जलीकट्टू। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन पिंगली वेंकैया जी के द्वारा तैयार की गई थी। Option number C Pingali Venkaiah right answer है। भगत सिंह को किस वर्ष फांसी दी गई थी? तो भगत सिंह को फांसी हुई थी 1931 में। ऑप्शन नंबर बी 1931 में भगत सिंह जी को फांसी दी गई थी। भारत का प्रथम बैंक कौन सा है? तो भारत का सबसे पहला बैंक है आपका bank of Hindustan. Option number D bank of Hindustan Bharat का सबसे पहला बैंक है, राइट आंसर हो जाएगा। इसरो का मुख्यालय कहां स्थित है? तो इसरो का मुख्यालय आपका बेंगलुरु में है। ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु में है इसरो का मुख्यालय। केरल में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो केरल में बोली जाती है मलयालम भाषा। Option number B Malayalam right answer है। विटीकल्चर का संबंध किससे है? विटीकल्चर संबंधित है अंगूर की खेती से। ऑप्शन नंबर बी अंगूर की खेती राइट आंसर है। थाईलैंड की मुद्रा क्या है? तो थाईलैंड में चलता है थाई बात या थाई बहत, याद रखना थाई बात बोलते हैं या Thai baht. Option number D Thai baht या थाई बहत राइट आंसर है। योग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अभी हाल फिलहाल में निकला है 21 जून को योग दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी। डेनमार्क की राजधानी कहाँ है? तो याद रखिएगा डेनमार्क की राजधानी आपकी Copenhagen. Option number D Copenhagen Denmark की राजधानी है। मंगल ग्रह के उपग्रहों की संख्या बताइए। तो मंगल ग्रह के उपग्रहों की संख्या आपकी दो। ऑप्शन नंबर बी दो मंगल ग्रह के उपग्रहों की संख्या है। सत्यमेव जयते शब्द कहां से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते शब्द मुंडकोपनिषद से लिया गया है। Option number C Mundakopanishad right answer है। भारतीय विज्ञान संस्थान कहां स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान यह आपका बेंगलोर में स्थित है। Option number A Bangalore right answer हो जाएगा। त्रिपुरा के लोग कौन सी भाषा मुख्य रूप से बोलते हैं? तो जो त्रिपुरा के लोग हैं ये बांग्ला मुख्य रूप से बोलते हैं। त्रिपुरा के लोग बांग्ला बोलते हैं। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन और इस सीरीज का भी आखिरी क्वेश्चन। एक हजार क्वेश्चन पूर्ण कर लिए। सबसे पहले तो कमेंट करके बताना कि पूरे एक हजार क्वेश्चन किस किस ने देखे आप में से, ठीक है। कमेंट जरूर करना किस किस ने पूरे एक हजार क्वेश्चन देखे। मैं देखना चाहता हूं कौन शिद्दत से पढ़ाई कर रहा है।
तो कमेंट करके बताना जिस जिसने पूरे क्वेश्चन देखे हों। क्वेश्चन है एक हज़ार की अजंता एवं एलोरा की गुफा किस राज्य में है? तो ये पड़ती है आपकी महाराष्ट्र राज्य में, ऑप्शन नंबर सी। ये होगा एक हज़ार क्वेश्चन, ये रहा आपका एक हज़ार एकवा क्वेश्चन कि ऑक्टोपस के रक्त का रंग कैसा होता है। ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, नीला या हरा। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है, नीला या हरा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। दोस्तों हमने आपके लिए दस हज़ार क्वेश्चन की जो पीडीएफ तैयार की है, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें ये क्वेश्चन फंस सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर पीडीएफ ले लेना। पूरे यूट्यूब पर आपको कहीं नहीं मिलेगी, तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, लेकिन मैं आपको निन्यानवे रुपए में दे रहा हूं क्योंकि सबके एग्जाम चल रहे हैं, स्पेशल डिस्काउंट है और ये कब तक रहेगा मैं कह नहीं सकता, हो सकता है ये वापस तीन सौ रुपए की हो जाए। तो आप जो भी पीडीएफ लेना चाहते हैं व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिल जाएगी, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना। जिसने पूरे वीडियो नहीं देखे एक हज़ार, हमारे चैनल पर जाइए, आपको पूरे एक हज़ार क्वेश्चन के वीडियो मिल जाएंगे, लाइन से मिल जाएंगे, ठीक है। तो जरूर देखना और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए यदि आपको ऐसे ही साइंस के भी चाहिए, ऐसे ही दस हज़ार क्वेश्चन अदर सब्जेक्ट के भी चाहिए। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।